दोस्तों, बिहार में शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया BPSC के माध्यम से चल रही है और अभी जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम शुरू है। दोस्तों, इसी बीच BPSC ने एक नया नोटिस जारी किया है जिसमें सभी अभ्यर्थियों को एक बार और मौका दिया गया है Answer key में सुधार के लिए। इस नोटिस में क्या जिक्र है, इसमें आपको क्या करना होगा, फिर से आपको ऑप्शन मिला है चैलेंज करने का, तो जो आप पहले जो चैलेंज किए हैं उसका क्या होगा और कैसे कैसे प्रोसेस है, मैं सारी प्रोसेस आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अभी से कुछ देर पहले BPSC ने अपने ऑफिशियली वेबसाइट पे इस नोटिस को डाला है। आपको पता है कि BPSC ने Answer key में चैलेंज का जो मौका दिया था वह पाँच सितंबर से लेकर सात सितंबर तक दिया था, जो कल रात समाप्त हो गई। बहुत लोगों ने Answer key पे चैलेंज कर दिया है और बहुत लोगों ने क्या किया है कि Answer key पे चैलेंज नहीं किया है और वे लोग सोच रहे थे कि अगर एक कोई व्यक्ति कर देता है तो वहाँ से हमको नंबर मिल जाएगा। तो देखिए, वैसा बिल्कुल कुछ नहीं है। मैं आपको इस नोटिस के बारे में और जानकारी देते हुए पूरी चीज़ें आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ। तो आप इस नोटिस को देखिए, यहाँ पे विज्ञापन संख्या छब्बीस दो हज़ार तेईस के अंतर्गत प्राथमिक, माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों में अध्यापक के पदों पर नियुक्ति हेतु विभिन्न विषयों के लिए लिखित जो वस्तुनिष्ठ प्रतियोगिता परीक्षा का आयोजन दिनांक चौबीस आठ दो हज़ार तेईस से छब्बीस आठ दो हज़ार तेईस तक दो पालियों में की गई है। उक्त विषयों से संबंधित दिनांक चौबीस आठ दो हज़ार तेईस समान अध्ययन प्रथम पाली और दिनांक पच्चीस आठ दो हज़ार तेईस प्रथम पाली में भाषा आपका था और वही दिनांक छब्बीस आठ दो हज़ार तेईस सभी विषय जो प्रथम पाली और द्वितीय पाली में जो था आपका प्रश्न पुस्तिका जो आपका BOOKLET SERIES नंबर था वह ए और बी था। देखिए, कुछ लोगों का कहना था कि हमें जो BOOKLET SERIES मिला था वह डी मिला था, किसी का एफ मिला था, किसी का जी मिला था, किसी का एच मिला था, लेकिन BPSC ने जो Answer key जारी किया था उसमें केवल ए और ई का ही था। तो इसलिए बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे कह रहे थे कि हम आंसर कहाँ से मिला है। तो यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि पच्चीस आठ दो हज़ार तेईस को भाषा द्वितीय पाली के प्रश्न पुस्तिका श्रृंखला ई के सभी प्रश्नों के औपबंधिक उत्तर दिनांक एक नौ दो हज़ार तेईस से आयोग के वेबसाइट पर उपलब्ध है। उक्त परीक्षाओं में शामिल जो अपीयर हुए थे उम्मीदवारों के एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि वे औपबंधिक उत्तर का, यानी कि जो भी आपका PROVISIONAL ANSWER KEY जारी किया था BPSC ने, उसमें लिखा हुआ है कि जो आपका प्रश्न पुस्तिका श्रृंखला जो है BOOKLET SERIES A और ई से कर ले, यानी कि अगर मान लीजिए आपका वहाँ पे सी रहा होगा तो अगर कोई भी आपको मिल जाता है, ए का क्वेश्चन मिल जाता है या एक ई का क्वेश्चन मिल जाता है, तो आप वहाँ पे नोट कर लीजिए कि ए में जो क्वेश्चन पाँच नंबर में है आपके यहाँ वह कौन कौन से नंबर में है। मान लीजिए कि आपके यहाँ नौ नंबर में है, तो जो उसका आयोग का जो आंसर होगा पाँच नंबर का ए का होगा, वही आपका नौ का आंसर होगा। ऐसे आपको सभी क्वेश्चन का करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपत्ति दर्ज करना है।
यहाँ पे लिखा है कि पाँच से लेके नौ सात तक आपत्ति जो है यहाँ पे आपको दर्ज करना था, लेकिन यहाँ पे समीक्षा किया गया है और इसको फिर से आठ सितंबर से लेके, यानी कि आठ सितंबर से लेके ग्यारह सितंबर तक आपत्ति आप दर्ज कर सकते हैं फिर से। और यहाँ पे आपको प्रमाणिक सोर्स के साथ आपको यहाँ पे अपलोड करना है। और देखिए इसलिए आपको विस्तारित किया गया है। यहाँ पे एक और चीज़ मेंशन किया गया है कि ईमेल अथवा स्पीड पोस्ट के माध्यम से किया गया आपत्ति स्वीकार नहीं होगा। अब देखिए एक और चीज़ यहाँ पे है जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि औपबंधिक उत्तर में जिन प्रश्नों पर निर्धारित तिथि तक कोई आपत्ति प्राप्त नहीं हुई तो उन उत्तरों को निर्विवाद रूप से आदर्श उत्तर माना जाएगा एवं तत्पश्चात इन प्रश्नों पर भविष्य में कोई आपत्ति विचारणीय नहीं होगी। यानी कि कहा गया है कि आपको लगता है कि यह क्वेश्चन गलत है, लेकिन अगर उस क्वेश्चन पे किसी का कंप्लेन नहीं जाता है, आप सोचेंगे कि कोई दूसरा कर देगा, कोई दूसरा सोचेगा कि कोई तीसरा कर देगा, ऐसे ही करते करते अगर उस प्रश्न पे कोई भी क्लेम नहीं गया तो बीपीएससी उसको बाद में आपका क्लेम के अंदर नहीं लेगा, यानी कि वह उत्तर जो है हंड्रेड परसेंट सही माना जाएगा, बाद में उसमें कोई भी चेंजिंग नहीं होगा। तो इसलिए आपको जो लगता है कि उस क्वेश्चन में डाउट है तो आप प्रमाण के साथ क्या कीजिए, उस पर कंप्लेंट कीजिए, आप दूसरे के भरोसे बिल्कुल मत रखिए। देखिए होता क्या है कि कुछ लोग कह रहे हैं कि सर एक व्यक्ति कर देगा तो नहीं होगा। देखिए एक व्यक्ति से कुछ नहीं होने वाला है, ध्यान रखिएगा। अगर आपका भी लगता है कि वही सही है, दूसरे व्यक्ति का भी लगता है वही सही है, बीपीएससी कैसे चेक करेगा इसको समझिए। बीपीएससी आपका पर्सनली जो है यूजर नेम पासवर्ड लॉगिन करके आपका नहीं देखेगा कि आप कौन से नंबर के लिए क्लेम किए हुए हैं, लेकिन करना सबको है, क्योंकि अगर एक क्वेश्चन पे, जैसे जो हस्तांतरण कृषि था, अगर उस क्वेश्चन पे मान लीजिए 500 क्लेम जाता है, 5000 क्लेम जाता है, 50,000 क्लेम जाता है, तो जितना अधिक क्लेम जाएगा उतना ज़्यादा चांसेस है उस क्वेश्चन को देखा जाएगा। यानी कि जब किसी चीज़ पे बहुत ज़्यादा उस पर कमेंट जाएगा तो वहाँ पीपीएससी को देखना होगा आखिर कहीं ना कहीं यहाँ पे स्टूडेंट अधिक है, उनका मानना है कि आंसर गलत है, तो उसी आंसर का जांच होगा। अभी नहीं कि किसी क्वेश्चन पे दस वो क्लेम हो गया, पाँच सौ क्लेम हो गया, तो वैसे क्वेश्चन पे देखा भी नहीं जाएगा बीपीएससी के द्वारा। तो अधिक से अधिक संख्या में आप लोग क्या कीजिए, कमेंट कीजिए, और हर व्यक्ति को करना है, ऐसा नहीं कि एक व्यक्ति करेंगे तो हो जाएगा, ऐसा नहीं, नंबर मिलेगा सबको, लेकिन करना सबको ही होगा, किसी एक व्यक्ति से उम्मीद नहीं कर सकते हैं। ठीक है, आप अगर किसी दूसरे के भरोसे बैठे हैं तो दूसरा भी आपके भरोसे बैठा होगा, तो इसलिए ऐसी गलती ना करें। फिर से मौका आप लोगों को मिल गया है। अब जो आप पहले से कंप्लेंट किए होंगे, अब तो यह वेबसाइट जब ओपन होगी तो यहाँ पे आपको देखने के बाद पता चलेगा कि जो पहले से आप अपलोड किए हैं वह है या हट गया, फिर से करना होगा। तो जो अपडेट वहाँ से मिलेगी आपको मैं नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। आप हमारे टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ जाइए, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे भी और भी अपडेट आपको मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।